गुद्ध मॉर्लिंग बच्चो मैं ट्राफिक सिग्नल हूँ और ट्राफिक की सड़क पर मतवाजन रवानी के लिए मेरा होना बहुत जरूरी है आज मैं आपको ड्राफिक सिग्नल के तीन परगों की लाइट का मतलब बताता हूँ कर दो यरा हमें यह बताती है की रुखने के लिए तयार हो जाओ अग्रेट लाइट हमें यह कहती है कि रुप जाओ ग्रीन लाइट हमें यह बताती है कि आप जा सकते हैं तो बच्चों आप जब भी रोड पर निकलो तो हमेशे ट्राफिक सिंगल को फॉलो करूं ताके हाथ साथ से बचा जा सके अभूबकर क्या तुम मेरे साथ बेरे कार चलोगे हाँ चलूँगा अभूबकर वो निशान देखो इसका मतलब है के रुको और उस निशान का मतलब है के चलो इस साइन का मतलब है के नो पारकिंग और इस साइन का मतलब है के यहां स्पीड की लिवट 20 है चलो रोट क्रोस करें यह है जैबरा क्रोसिंग याद रखो कि रोट क्रोस करने से पहले दाएं देखो और फिर पाएं देखो और इहत्यार से रोट क्रोस करो और याद रहे कि रोट क्रोस करते वक्त रश पे ना जाओ अब आपका हेलमेट कहां है अपनी हिफास्त के लिए हेलमेट हमेशा पहनना चाहिए शुक्रिया बेठा याद दिलाने के लिए अब आपका फोन आ रहा है आपको कोई फोन कर रहा है इस तांग फोन नहीं उठाना चाहिए मैं थोड़ी देर में प्रेकॉल कर लोगा अब आप खामोश क्यों है आप हॉन क्यों नहीं देते ताकि ड्राइवर हमें रास्ता दे हम लेट हो जाएंगे अस्पदाल साइलेंट जोन होते है यहां हॉन बजाना मना है और हमें रूल्स फॉलो करने चाहिए हम पहुँच गए अबबा जगा खाली है यहां स्कूटर पार्क करें हम मूवी के लिए नेट हो रहे हैं बेटा यह नो पार्किंग एरिया है और हमेशा अपनी गाड़ी को पार्किंग एरिया में ही पार्क करना चाहिए तो बच्चो आज हमने ये सीखा कि सड़क पर चलते वक्त ट्रैफिक कवानीन की पासदारी करें और दूसरों को भी इसकी तल्हीन करें ताके हाथ साथ से बचा जा सकें अस्पताल के साथ में हौरन मत बचाएं और नो पार्किंग में काड़ी बिल्कुल खड़ी ना करें